जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे EXERCISE 3.3 का क्वेश्चन नंबर 8। इसमें हमें प्रूव करना है कि cos pi plus x cos minus x sine pi minus x cos pi by two plus x equal है कॉट स्क्वायर एक्स के। इसो इसको लेफ्ट हैंड साइड से हम सॉल्व करेंगे, इसमें आइडेंटिटी का यूज़ होगा। सो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर है कॉस पाई प्लस एक्स। आपको आइडेंटिटी बता देती हूँ, ये आइडेंटिटी होती है <clears throat> cos pi plus x equal to minus cos x. अगर आपको आइडेंटिटी नहीं पता है तो इसके लिए तरीका होता है इस तरह से ग्राफ बना लो। ये वाली लाइन पाई होती है, जो कॉस है इस वाली लाइन पर चेंज नहीं होता है। तो पाई अगर इसमें कुछ ऐड होता है, पाई में अगर कुछ ऐड होता है तो हम इस तरफ चलेंगे, थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा एंगल बनेगा और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, बाकी सभी cos sine cosec sec negative होते हैं, इसलिए यहाँ पर माइनस कॉस आ जाता है। तो इस तरह से भी आप सॉल्व कर सकते हो। कॉस पाई प्लस एक्स ये इक्वल हो जाएगा माइनस कॉस एक्स के, तो यहाँ पर कॉस पाई प्लस एक्स की जगह पर हम लिख सकते हैं माइनस कॉस एक्स। इसके बाद यहाँ पर कॉस माइनस एक्स है, ये वाली आइडेंटिटी भी देख लेते हैं। कॉस माइनस एक्स ये इक्वल होता है कॉस एक्स के, जो एक्स के साथ एंगल के साथ माइनस का साइन लगा होता है उसे कॉस ख़त्म कर देता है, पॉजिटिव में चेंज कर देता है। सो कॉस माइनस एक्स ये हो जाएगा कॉस एक्स। इसके बाद कॉस माइनस एक्स की जगह हम लिख देंगे कॉस एक्स। इसके बाद डेनोमिनेटर को देखो, यहाँ पर साइन पाई माइनस एक्स, फिर से आइडेंटिटी का यूज़ होगा, साइन पाई माइनस एक्स ये इक्वल होता है साइन एक्स के। कैसे होगा, ग्राफ वाले कंसेप्ट से देखते हैं। तो साइन है पाई, इस वाली लाइन पर साइन चेंज नहीं होता है, तो पाई में से कुछ माइनस हो रहा है, कुछ भी चेंज नहीं होगा, साइन एज इट इज़ आ जाएगा। पाई माइनस एक्स करेंगे, पाई में से कुछ कम हो रहा है तो एंगल बनेगा सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, इसलिए साइन एक्स पॉजिटिव हो गया। तो साइन पाई माइनस एक्स ये इक्वल होता है साइन एक्स के, ये वाली आइडेंटिटी यूज़ करेंगे तो साइन पाई माइनस एक्स की जगह पर आ जाएगा <clears throat> यहाँ पर साइन एक्स। इससे नेक्स्ट Cos pi by two plus x है, ये भी एक आइडेंटिटी है, सो यहाँ पर आ जाएगा cos pi by two plus x, ये इक्वल होता है माइनस साइन एक्स के। ग्राफ वाले कंसेप्ट से समझते हैं। <clears throat> ये ज़ीरो होता है, ये पाई बाय टू होता है। पाई बाय टू पर इस वाली लाइन पर जो कॉस है वो चेंज हो जाता है साइन में, ओके, कॉस हो जाता है साइन में चेंज, साइन में कॉस चेंज हुआ, यहाँ पर साइन में इसके बाद pi by two plus x यानी कि जो भी हमारा एंगल है वो पाई बाय टू से बड़ा है, क्योंकि पाई बाय टू में कुछ ऐड हो रहा है। ये बनेगा सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड क्वाड्रेंट में <clears throat> कॉस नेगेटिव होता है, जो साइन और कॉसेक है वो दो पॉजिटिव होते हैं, उसके अलावा जो भी है यानी कि कॉस टेन सेक कॉट वो सभी नेगेटिव होते हैं। सो जो ये कॉस है वो माइनस में हो जाएगा, पाई अपॉन टू पर कॉस साइन में, कॉस साइन में चेंज हो जाएगा, और सेकंड क्वाड्रेंट में है तो माइनस का साइन यहाँ पर लग जाएगा। ये आइडेंटिटी इस प्रकार बनी। अब जो cos pi upon two plus x है इसकी जगह पर, इसकी जगह पर हम रख देंगे माइनस साइन एक्स। अब इसको सॉल्व करेंगे। देखो माइनस प्लस माइनस होगा, cos x multiply cos x, ये हो जाएगा cos square x, plus minus minus हो जाएगा, साइन एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे साइन एक्स से तो ये साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा। अब आपको एक आइडेंटिटी पता होगी जो कि हमने क्लास टेंथ में सीखी है, वो होती है, वो होती है cos upon sine equal to cot. तो ये आइडेंटिटी यहाँ पर यूज़ हो रही है। देखो यहाँ पे कॉस अपॉन में साइन है, माइनस से माइनस कट गया, कॉस अपॉन में साइन यानी कि कॉट, और यहाँ पर भी स्क्वायर है, यहाँ पर भी स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर एक्स, यानी कि ये प्रूव हो गया L H S equal to R H S के। ये वाली आइडेंटिटी यहाँ पर यूज़ हुई है, <clears throat> ये वाली आइडेंटिटी कॉस अपॉन में साइन होता है कॉट के, तो यहाँ पर इसी तरह से हमने ये आइडेंटिटी लिख के इसे प्रूव कर दिया है।